हे नमस्कार दोस्तों, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर आपके अपने ही YouTube channel passport helpline पे, जहां पे आपको passport application, documentation, police verification के साथ साथ अलग अलग कंट्रीज़ के वीज़ाज़ के बारे में बात की जाती है। और दोस्तों आज का जो ये वीडियो है काफ़ी स्पेशल वीडियो है, काफ़ी डिमांड की जा रही थी इस वीडियो को लेकर। तो गाइज़ आज जो है फाइनली बहुत ही स्पेशल वीडियो जो है यूएस वीज़ा के ऊपर। Guys US, United States of America, ये एक ऐसा कंट्री है जिसको मतलब वर्ल्ड पावर, सुपर पावर कहा जाता है। पूरी दुनिया में सबसे बड़ा इकोनॉमी यूएसए है। यहाँ पे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, बहुत सारे जॉब्स हैं, बहुत सारे वहाँ पे रिसर्च के ऑप्शंस हैं। यहाँ तक कि आपने देखा होगा इंडिया में जो भी जो है किसी फील्ड में अगर बिल्कुल टॉप रैंक के होते हैं तो उनकी हमेशा ये प्रायोरिटी होती है कि वो यूएस जाकर ही अपने उस रिसर्च को, अपने उस जॉब को आगे बढ़ाएं। और दुनिया की जितनी भी बड़ी बड़ी टेक कंपनीज़ हैं, लाइक गूगल हो गया, फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, इंस्टाग्राम, मतलब कि जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उन सभी की जो शुरुआत है उनके हेडक्वार्टर यूएसए में भी है। और हम सभी भारतीयों के लिए गर्व की बात है कि बहुत सारे ऐसे कंपनीज जो कि पूरे वर्ल्ड में टॉप पे हैं, वहाँ के सीईओ जो हैं वो हमारे अपने भारतीय हैं। दुनिया की सबसे बड़ी इंटरनेट कंपनी गूगल का जो सीईओ है वो हमारा अपना ही है, सुंदर पिचाई। तो हम सभी के लिए गर्व की बात है। और इसी से पता चलता है कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का कितना क्रेज़ है पूरी दुनिया में। हर देश के लोग वहाँ जाना चाहते हैं, वहाँ बसना चाहते हैं, वहाँ स्टडी करना चाहते हैं और उसके बाद जो है आप लोग वहाँ घूमना चाहते हैं, टूरिज़्म करना चाहते हैं, वहाँ न्यूयॉर्क जाना चाहते हैं, सैन फ्रांसिस्को जाना चाहते हैं, नेवाडा जाना चाहते हैं, लास वेगस जाना चाहते हैं। मतलब ये कि वो जो है उनकी लाइफ की तमन्ना होती है कि एक बार जो है अमेरिका जाएं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अमेरिका का वीज़ा पाना दुनिया के सबसे कठिन वीज़ाओं में से एक है। कुछ कुछ तो कंट्रीज़ ऐसे हैं जिनके नागरिकों को तो अमेरिका वीज़ा देता ही नहीं है, देता भी है तो बहुत मुश्किल से उनको वीज़ा मिलता है। कुल मिला जुला के कहें तो दुनिया में टोटल एक सौ बानवे देशों में अगर सबसे मुश्किल अगर किसी कंट्री का वीज़ा लेना है, ठीक है, आइदर वहाँ पे अगर आपको परमानेंट पीआर का वीज़ा चाहिए या फिर आपको वहाँ पे वर्किंग वीज़ा चाहिए जिसको एच वन वी वन बोलते हैं, या फिर अगर टूरिस्ट वीज़ा की बात करें तो यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स का जो वीज़ा है बहुत मुश्किल से मिलता है। खैर आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट बात करने वाले हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, कौन कौन से ऐसे क्राइटेरियाज हैं, कौन कौन से ऐसे आपके पास चीज़ें होनी चाहिए, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, जिससे आप जो है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का वीज़ा प्राप्त कर सकें। और गाइज आज जो हम बात करने वाले हैं टूरिस्ट वीज़ा के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि टूरिस्ट वीज़ा सबसे कॉमन वीज़ा होता है और अब बाकी अदर अदर टाइप के वीज़ाज हैं like H one B one, तो वो सभी क्या होता है स्पॉन्सर्ड वीज़ा होते हैं। अगर आप किसी कंपनी में अगर आपकी जॉब लगती है, सपोज करो कि अगर आपका प्लेसमेंट गूगल में होता है तो गूगल वाला ही आपको स्पॉन्सर करता है, तो वो वीज़ा तो है मतलब कि एक तरीके से फॉर्मेलिटी हो जाती है, फिर वीज़ा तो आपको देना ही देना है, ठीक है।
और भी बहुत तरह के अगर आपके वहाँ रिलेटिव्स रहते हैं, अगर आपके ब्लड रिलेटिव्स रहते हैं तो आप उनको विजिट करने के लिए या वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो वो सब ईजी वे में होता है, लेकिन जो टूरिस्ट वीज़ा होता है ये एक यूनिक वीज़ा होता है और जो दुनिया में सबसे अधिक पॉपुलर वीज़ा कुछ होता है तो वो टूरिस्ट वीज़ा ही होता है, ठीक है, जिसमें कि कुछ फिक्स ड्यूरेशंस के लिए लोग जो है वहाँ जाना चाहते हैं, वहाँ एक्सप्लोर करना चाहते हैं, वहाँ घूमना चाहते हैं, ठीक है। तो आज हम कंप्लीट जो है टूरिस्ट वीज़ा के बारे में बात करने वाले हैं ऑन इंडियन Passport. एक इंडियन Passport होल्डर किस तरीके से जो है अमेरिका का टूरिस्ट वीज़ा पा सकता है, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि जो अमेरिका का जो वीज़ा है, ठीक है, इसमें आपकी एक पर्सनल इंटरव्यू भी कंडक्ट की जाती है। तो ये आपको अपने माइंड में चलना है और आगे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि सबसे पहला क्या होता है, सबसे पहला, ठीक है। तो गाइज देखो, इंडिया में क्या है कि यूएस की एम्बेसी है, हर देश की एम्बेसी है, लेकिन इंडिया में क्या है कि टोटल तीन जगहों पे, दिल्ली, दिल्ली में एम्बेसी है, मुंबई में एम्बेसी है और कोलकाता में उसका कंसुलेट है। मतलब ये कि उनका ऑथोराइज्ड ऑफिस है जहाँ पे उनके ऑफिसर्स जो हैं, उनके डिप्लोमेट्स यहाँ बैठते हैं, उनके राजदूत यहाँ बैठते हैं और जो भी वीज़ा कंट्रोल जो है सारा उनका अपना ही खुद से वो करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले गाइज उन्होंने जो है एप्लीकेशंस के मैनेजमेंट करने के लिए एक थर्ड पार्टी कंपनी जो है वो हायर की हुई है, जिसको बोलते हैं वीएफएक्स, ठीक है। वीएफएक्स जो कि आपको इंडिया के लगभग सभी बड़े शहरों में जो है आपको इसका ऑफिस मिल जाएगा, या फिर आप ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको सबसे पहले जो है कि आपको वीएफएक्स का जो वेबसाइट है आपको वहाँ विजिट करना होता है और वहाँ पे जो है आपको अपने वीज़ा का जो फॉर्म होता है बाकायदा उसको डाउनलोड करना होता है वहाँ से, ठीक है। आपको ऑनलाइन फॉर्म नहीं भरना है, आपको वहाँ से जो आ, उनका जो फॉर्म का जो फॉर्मेट होता है पीडीएफ में आपको वो डाउनलोड करना होता है, ठीक है। और वो डाउनलोड करने के बाद उसमें जो भी बेसिक जानकारी आपसे पूछी जाती है वो सारा भरना होता है जो भी आपके Passport पे मेंशन है। बिल्कुल आपको डिट्टो सेम टू सेम एक एक वर्ड जो है क्रॉस चेक करके भरना होता है, क्योंकि आपके Passport से और जो आप फॉर्म में जो जानकारी भरते हैं वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मैच होना चाहिए, नहीं तो आपका एप्लीकेशन ही रिजेक्ट हो जाएगा, इंटरव्यू भी आपका कंडक्ट नहीं होता, ठीक है। तो वो तो आपको पूरा फॉर्म भरना है ए टू जेड, जो भी उसमें जानकारी मांगी गई है, आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, जो भी चीज़ें हैं वो होती है। उसके बाद आपको अपना एक वाइट बैकग्राउंड के अंदर without cap, without any spectacles जो है आपको वहाँ पे एक फ़ोटो चिपकाना होता है। ये तो एक बेसिक चीज़ें हो गई हैं, लेकिन मेन जो हमारा, जैसे कि मैंने शुरू में बोला कि अमेरिका का जो वीज़ा है, आ, ये अप्लाई करना, इसके लिए बहुत गट्स चाहिए। गट्स इसलिए चाहिए गाइस क्योंकि इसके लिए क्या है कि आपको कंफर्म आपको टू वे का टिकट, क्योंकि यहाँ पे आप टूरिस्ट वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहे हैं ना, टूरिस्ट वीज़ा का मतलब ये होता है कि आप फिक्स ड्यूरेशन के लिए वहाँ जाएंगे और आराम से वहाँ शॉपिंग वॉपिंग घूम घाम के आप वापस आ जाएंगे। कोई भी देश ये नहीं चाहता कि कोई बंदा जो टूरिस्ट वीज़ा पे आए और वो यहीं का होके रह जाए, वो यहीं कहीं भाग जाए। नहीं, आपको जो अगर आप टूरिस्ट वीज़ा पे जा रहे हैं तो आपको वापस आना है। तो इसीलिए आपको जो है कंफर्मेशन वाउचर की सबसे पहले ज़रूरत होती है। आपको पहले अपना पूरा एक आइटिनरी प्लान करना होगा। आपने वो एप्लीकेशन फॉर्म पूरा भर दिया, आप उसको आराम से रख लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको एक फ़ाइल बनानी पड़ेगी दोस्तों, ठीक है, फाइल बनानी पड़ेगी आपको। और यहाँ पे एक बात और ध्यान रखना कि अगर आपका Passport जो है इसकी जो वैलिडिटी है वो कम से कम छः महीने होनी चाहिए, ठीक है, तभी आप किसी भी कंट्री के लिए आप वीज़ा के लिए एलिजिबल हैं। ये अकेली अमेरिका की बात नहीं है, किसी भी कंट्री के लिए आपकी छः महीने की वैलिडिटी होनी चाहिए। वही अगर आपका कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, मतलब आपका Passport पूरा बिल्कुल ब्लैंक है, आपका कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, आपने किसी फॉरेन कंट्री में ट्रेवल नहीं किया है और आप सीधा जो है पहली बार अमेरिका के वीज़ा के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपका 99% चांस है कि आपका वीज़ा रिजेक्ट हो जाएगा। क्योंकि वहाँ पे जो भी वीज़ा जो जो ऑफिसर्स होते हैं जो वीज़ा के लिए डिसीजन लेते हैं, ठीक है, तो उनको इस बात का इंस्ट्रक्शन दिया जाता है कि वो अपने अपने कह सकते हैं एक्सपीरियंस पे ये एनालाइज कर पाएँ कि कौन बंदा जेन्यून है और कौन फेक है। अब सपोज करो कि कोई बंदा जो है अभी तक कभी वो थाईलैंड नहीं गया, कभी दुबई नहीं गया, ठीक है, कोई छोटा मोटा कंट्री विजिट नहीं किया, तो वो सीधे अमेरिका क्यों घूमना चाहना चाह रहा है? अगर आप टूरिस्ट वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहे हैं, मतलब कि आप एक टूरिस्ट हैं, आपको एक्सप्लोर करना पसंद है, तो आपने अभी तक सस्ते जगहों पे नहीं गया है, आप थाईलैंड तक नहीं गए हैं, आप श्रीलंका नहीं गए, आप दुबई नहीं गए, तो आप डायरेक्टली अमेरिका जा रहे हैं, इसका मतलब कुछ ना कुछ दाल में काला है, आपका मकसद कुछ और है। आप टूरिस्ट वीज़ा लेकर आप वहाँ पे अंडरग्राउंड हो जाएंगे, आप जो है आप वहीं पे अपना सेटलमेंट खोज रहे हैं, तो यहाँ पे आपका हंड्रेड परसेंट जो है रिजेक्शन चांस है। इसीलिए जो भी लोग यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के वीज़ा के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो पहले जो है आपको अपना ट्रेवल हिस्ट्री बनाना बेहद ज़रूरी है। कम से कम दो या तीन कंट्री तो मैंडेटरी है। तो इसीलिए अगर आपकी लॉन्ग टर्म में प्लानिंग है कि आपको अमेरिका का वीज़ा अप्लाई करना है, तो आप पहले छोटे-छोटे कंट्रीज़ में ना आप टूरिज़्म स्टार्ट कर दो, जहाँ पे वीज़ा ईजिली मिल जाता है, ऑन अराइवल मिल जाता है। फॉर एग्जांपल अगर आप थाईलैंड जाना चाहते हैं तो इंडियंस के लिए वीज़ा ऑन अराइवल है, तो आप थाईलैंड घूम कर आ जाओ। अगर आप थाईलैंड गए हैं तो वहाँ से वियतनाम हो लो, लाओस हो लो, म्यांमार हो लो, फिर आप दुबई चले जाओ या फिर आप श्रीलंका चले जाओ। इससे क्या होगा ना कि आपका जो है ट्रेवल हिस्ट्री बनेगा। ट्रेवल हिस्ट्री कैसे बनेगा कि आपके Passport पे उतने सारे वीज़ा स्टाम्प होंगे, उतने सारे एंट्री और एग्जिट स्टाम्प होंगे, तो आपकी जो एक इमेज बनेगी वो ट्रेवलर की इमेज बनेगी कि हाँ, जब वो आ, जब आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे वो आपका Passport देखेगा तो वो देखेगा कि भाई आपके बहुत सारे वीज़ाज लगे हुए हैं, आप थाईलैंड जा चुके हैं, आप दुबई जा चुके हैं, वियतनाम, कंबोडिया, लाओस, म्यांमार, मतलब कि सही में आपका जो है आपके अंदर टूरिज्म वाला कीड़ा है, आप घूमना फिरना पसंद करते हैं।
वही आप वीज़ा के लिए बैठे हुए अमेरिका का और देखेंगे अरे भैया इसका तो पूरा Passport ही खाली है, ये Passport बनवाया है सीधे अमेरिका जाना चाह रहा है, तो भाई वहीं पर रिजेक्ट, और अमेरिका का वीज़ा एक बार रिजेक्ट हो गया तो मतलब कि आप ये भूल जाओ कि आपको दोबारा मिलेगा। अमूमन चांस यही होता है। हालांकि आप दो साल बाद अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपका वीज़ा मतलब मान के चलो कि परमानेंटली रिजेक्ट हो गया। इसीलिए रिजेक्शन से आपको बचना चाहिए। आपको पहले अपना एक ट्रेवल हिस्ट्री बनाना होगा, आपको अलग अलग कंट्रीज़ विजिट करना होगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको तीन चार पाँच कंट्रीज़ आप पहले बना लो, तो इससे आपका एक प्लस पॉइंट हो जाता है, आपका एक पॉजिटिव रिमार्क, एक फीडबैक बनता है। उसके बाद ये तो हो गया Passport का पूरा मैटर क्लियर हो गया। उसके बाद गाइज आपको जो है पूरा अपना आइटनरी प्लान करके बताना होगा कि आप अमेरिका जा रहे हैं, ठीक है, और वहाँ कहाँ कहाँ विजिट करेंगे, ठीक है। जैसे अगर आप अमेरिका का जो वीज़ा होता है गाइज वो मिलता है आपको दस सालों के लिए, ठीक है। अमेरिका का जो टूरिस्ट वीज़ा भी होता है ना वो दस सालों के लिए होता है, मल्टीपल एंट्री होता है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि आपको वीज़ा दस साल का मिल गया तो आप दस साल तक वहीं घूमोगे, ऐसा नहीं है शाहरुख खान की तरह कि वहाँ कल हो ना हो घूम रहे हैं लास वेगस में, नहीं। आपको पहले बताना, वो दस साल का मल्टीपल एंट्री वीज़ा होता है, मतलब कि आपको एक बार वीज़ा मिल गया ना तो आप दस साल तक जब मर्जी तब जाओ, जब मर्जी तब आओ। लेकिन आपको ये बताना होगा जाने से पहले एयरपोर्ट पे इमिग्रेशन के टाइम में कि आप कितने दिनों के लिए जा रहे हैं। लेकिन आप चूंकि फर्स्ट टाइम जा रहे हैं, वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो पहले आपको जो है अगर आपका एक हफ्ते का प्लान है, दस दिन का प्लान है, तो आपको पूरा दस दिन का आइटनरी प्लान करना होगा कि आप पहला सिटी अगर आप न्यूयॉर्क जा रहे हैं, ठीक है, वॉशिंगटन जा रहे हैं, फिर वहाँ से आप दस दिन कहाँ कहाँ रहेंगे, कौन कौन से होटल में आपकी बुकिंग है, और ग्यारहवें दिन जो आपकी रिटर्निंग है वो फ्लाइट आपको पहले ही करनी होगी। तो अमेरिका का फ्लाइट थोड़ा महंगा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि आप चाहें तो डमी टिकट का भी सहारा ले सकते हैं। डमी टिकट्स आपको इजीली पाँच सौ हज़ार में मिल जाता है और आपका वीज़ा अप्रूव हो जाएगा, तो फिर उसके बाद जो है आप उसको कंफर्म करवा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको रिटर्निंग टिकट और वन वे, मतलब दोनों का रिटर्निंग और डिपार्चर आपका दोनों टिकट होना चाहिए। और सपोज करें कि आपका टिकट यहाँ से एक तारीख का है, अगर आप एक अक्टूबर को इंडिया से बाहर जाइएगा अमेरिका और वापस आपको आना है ग्यारह अक्टूबर को, तो ये एक से लेकर ग्यारह के बीच में आप कहाँ रहेंगे उस होटल की बुकिंग भी आपको वो शो करनी होगी। सारा जो है फिजिकल कॉपी होना चाहिए, ऑनलाइन कुछ नहीं होता है। और हाँ, यहाँ पे एक और बहुत ध्यान रखने वाली बात है, वहाँ आपसे एप्लीकेशन में पूछा जाएगा कि क्या, क्या अमेरिका में कोई आपका जान पहचान का रहता है। तो यहाँ पे चौड़े होने के लिए गलती से भी आपको यस नहीं करना है। यस मतलब ये हुआ कि हाँ अमेरिका में आपका कोई जान पहचान वाला है और आप उसी के साथ जाकर सेट होना चाह रहे हैं। आप घूमने जा रहे हैं भाई, आपको ये ध्यान रखना है। बार बार आपको माइंड में ये होना चाहिए कि मैं एक टूरिस्ट हूँ, और टूरिस्ट के लिए हर एक जगह, हर एक शहर नया होता है।
वो उस शहर के वातावरण से जो है वाकिफ़ नहीं होता है। तो आपको ये बिल्कुल भी वहाँ पे डिस्क्लोज नहीं करना कि आप वहाँ किसी को जानते हैं। आप बिल्कुल वहाँ के लिए अननोन है, उस सिटी के लिए, उस कंट्री के लिए, उस पूरे एटमॉस्फेयर के लिए। ठीक है, तो ये हो गया आपकी अप डाउन की टिकट्स हो गई, बुकिंग हो गई। अब उसके बाद आपको अपना फाइनेंशियल स्टेटस दिखाना होगा। भाई जैसे मैंने बोला कि अमेरिका सुपर पावर है, वहाँ गरीबों के लिए कोई जगह नहीं है, टू बी वेरी फ्रैंक। वो गरीबों को बिल्कुल वेलकम नहीं करता, वो भीड़ कम करता है। तो आप जितना ज़्यादा अपना फाइनेंशियल स्टेबिलिटी दिखाएंगे, आप जितना ज़्यादा अमीर हैं, आपकी यहाँ पे इंडिया में बहुत अच्छे बिजनेस है, आप बहुत अच्छे प्रोफेशन में हैं, आप काफ़ी अच्छे रेपुटेटेड कंपनी में जॉब कर रहे हैं, उतना ज़्यादा चांसेस होगा कि वो आपको वीज़ा अप्रूव करेंगे। क्योंकि वो चाहते हैं, वो ये इंश्योर करना चाहते हैं कि ये टूरिस्ट वीज़ा जिसको भी मिले वो बंदा केवल टूरिज्म पर्पज से ही जाए और वो वापस इंडिया आ जाए घूम घाम के, वो वहाँ पे बसे नहीं। तो सपोज करो यार कि इंडिया में कोई बंदा बिल्कुल अनएम्प्लॉय है, कोई बेरोजगार है और वो अमेरिका के वीज़ा के लिए अप्लाई कर दिया, वो ये प्रूव नहीं कर पाया कि वो इंडिया में क्या काम कर रहा है, तो वो वीज़ा इंटरव्यूअर ये सोचेगा कि यहाँ बेरोजगार है, कुछ काम धंधा नहीं है, तो जाहिर सी बात है बेरोजगार आदमी अमेरिका घूमने कैसे जा रहा है इतने महंगे जगह पे। अगर इसने कहीं से पैसे जुगाड़ भी किए हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि वो वहाँ जाकर कुछ काम धंधा पकड़ लेगा, वहाँ जाकर वो बस जाएगा, तो आपका वीज़ा रिजेक्ट। तो आपको जो है अपना एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी दिखाना होगा। आपकी अपनी एक, अगर आप आईटीआर भरते हैं तो आईटीआर की कॉपी सारे प्रीवियस ईयर्स की, आपके जितने बैंक अकाउंट्स हैं उसका अगर आप चाहें तो आप उसका स्टेटमेंट निकलवा कर उसको जो है बैंक से वेरीफाई करके ले जाएं। जाहिर सी बात है अगर आपके अकाउंट में एक करोड़ दो करोड़ रुपए हैं, पचास लाख रुपए हैं, मतलब कि आप एक रिच रिच हैं, तो जाहिर सी बात है रिच आदमी क्यों कहीं जाके बसेगा, वो तो वापस आएगा ही। अगर आप किसी अच्छी कंपनी में जॉब करते हैं तो वहाँ के आप एचआर से लेटर पैड पे ले आएँ या फिर अपना I card को लगा दें, जिससे प्रूव हो कि नहीं भाई इंडिया में जो है ये वेल एस्टेब्लिश है, अच्छी कंपनी में जॉब कर रहा है, तो ये तो तुरंत ही वापस आएगा क्योंकि छुट्टी ऐसे भी कम मिलती है। वही अगर आप कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो एक और प्लस पॉइंट हो जाता है कि भाई कोई सरकारी नौकरी छोड़ कर तो बाहर में नहीं बसेगा, कोई इतना बड़ा बेवकूफ़ तो है नहीं कि कोई इंडिया में किसी अच्छे जॉब में है, कोई अच्छे आ, सरकारी नौकरी में है तो वो अमेरिका जाके जो है वहाँ आ, कुछ काम करेगा तो उसका जो वीज़ा है वो अप्रूव हो जाएगा। ठीक है, तो आपको मैक्सिमम अपना जो है एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को दर्शाना है। मैक्सिमम से मैक्सिमम आपको जितने भी, अगर आपने शेयर्स में इन्वेस्ट कर रखे हैं तो आपके शेयर्स के, बॉन्ड्स के, अगर आपने फिक्स्ड डिपॉजिट करवा रखे हैं जितने बैंकों में, तो वो सारा अपना एक आप फाइल मेंटेन करो ना, आप एक फाइल मेंटेन करो जिसमें आपका पूरा फाइनेंशियल स्टेबिलिटी हो, जो कि एक स्ट्रॉन्ग एविडेंस होता है कि आपको रिच साबित करने में। और अमेरिका का वीज़ा का सिंपली यही रूल है, आप अपने आप को रिच प्रूफ कर दो, वो आपको वीज़ा दे देंगे, कोई सवाल जवाब नहीं। ठीक है, तो आपको जितने भी आपके एलआईसी वगैरह में इन्वेस्ट कर रखे हैं, आपके जितने भी प्रॉपर्टी के पेपर हैं, आपके जो फार्म है, घर है, इन सभी का एक फ़ाइल आप बना लोगे। ठीक है, एक फ़ाइल पहला जो मैंने बोला कि आप वीएफएक्स से जो डाउनलोड करोगे वो भर के, जिसके साथ Passport अटैच रहेगा, और दूसरा आपका आइटिनरी, जाने का, आने का, वहाँ का स्टे का, दो हो गया। और तीसरा आपका फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, जिसमें आपका सारा आपके पास कितना पैसा है आप वो वहाँ शो करोगे। तीनों को आप ले जाकर जो है ना, सबसे ऊपर रहेगा आपका फॉर्म विथ Passport, सेकंड आपका रहेगा itinerary plan, entry exit, booking hotel, और तीसरा आपका फाइनेंशियल जो भी है आपका आईटीआर, जो भी डॉक्यूमेंट्स जो भी डॉक्यूमेंट्स रहेंगे प्रॉपर्टी के, तो इन चीज़ों को अटैच करके वहाँ पे आपका जो है एक आपको जाना होगा कंसुलेट में या फिर एम्बेसी में, वहाँ पे आपका जो है पर्सनल इंटरव्यू कंडक्ट किया जाता है। ठीक है, आप चाहें तो हिंदी में या फिर इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में दे सकते हैं, जिसमें आप कंफर्टेबल हो। कोई ज़रूरत नहीं है कि आपके पास आपको जो है इंग्लिश का नॉलेज होना ज़रूरी है तभी आपको वीज़ा देंगे, ऐसा कोई रूल नहीं है। वहाँ पे वीज़ा कंडक्ट जो है जो इंटरव्यू है वो हिंदी में भी इंग्लिश में भी दोनों में होता है। ठीक है, तो आपका जो कंफर्टेबल रहेगा वहाँ आप उनको बता सकते हैं। बिल्कुल आपको पेशेंस रखना है, कोई भी गलत जानकारी उनको नहीं देनी है। अमेरिका का जो खुफिया एजेंसी है बहुत बड़ा है दुनिया में, जो उनका एफबीआई है वो आपके हर झूठ को पकड़ लेगा। ठीक है, तो वो जो भी आपसे पूछेंगे लाइक कि आप यहाँ पे क्या काम करते हैं, आपका जॉब क्या है, प्रोफेशन क्या है, तो आपको झूठ नहीं बोलना है। आपको अगर आप क्लर्क हैं तो आपको क्लर्क ही बताना है, कभी आपको मैनेजर नहीं बताना है। अगर आप मैनेजर हैं तो मैनेजर ही बताएं, आपको चेयरमैन नहीं बताना है। ठीक है, क्योंकि वो काफ़ी एक्सपीरियंस्ड होते हैं, वो ह्यूमन साइकोलॉजी को पकड़ लेते हैं और वो सामने वाले को हर एक झूठ को पकड़ लेते हैं, और जहां उनकी नज़र में आप झूठे साबित हुए तो वो आपका वीज़ा रिजेक्ट कर देंगे। ठीक है, तो आपको वहाँ पे बिल्कुल एकदम कूल, काम और बिल्कुल भी नर्वस नहीं होना है। ठीक है, बिल्कुल आपको एकदम कूल रहना है। ठीक है, कॉन्फिडेंस के साथ, बिल्कुल पेशेंस के साथ, जितना पूछा जाए उतने ही सवालों का जवाब देना है। ठीक है, और अपनी ओर से कुछ एक्स्ट्रा बताना नहीं है। कई लोग होते हैं ना कि एक्स्ट्रा अपनी ओर से बताना शुरू कर देते हैं, पूछा जाए अपना नाम तो अपने नाम के साथ वो पड़ोसियों का नाम ही बता देते हैं, तो इससे कहीं ना कहीं आप उनकी नज़र में ना स्कैमर या फिर फ्रॉड जो है आप, आपका इमेज वैसा बन जाता है, तो इसको आपको अवॉइड करना है। ठीक है, और अगर आपका इंटरव्यू कंडक्ट हो जाता है तो आप उनके इशारों से आपको पता चल जाएगा, आपको उनके ना बॉडी लैंग्वेज से पता चल जाएगा कि आपका वीज़ा रिजेक्ट है या अप्रूव है। अगर उनको इंस्टेंटली रिजेक्ट करना होगा तो वो आपको वहीं पर रिजेक्ट करके आपको फॉर्म वापस कर देंगे, या फिर वो आपको बोलेंगे ओके we will consider. तो आप समझ लो कि यहाँ पे जब वो कंसीडर बोल दिए तो यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी का चांस हो गया, आइदर वीज़ा मिल भी सकता है नहीं भी मिल सकता है। उसके बाद क्या है कि आपको कन्फर्मेशन का मेल आ जाएगा, मैसेज आ जाएगा, और अगर आपका वीज़ा अप्रूव हो गया है तो आपके Passport पे जो ब्लैंक पेजेस हैं वीज़ा के लिए, उस पर वीज़ा स्टिकर वीज़ा लग के बाई कुरियर आपके एड्रेस पे आ जाएगा जो आपने फॉर्म में भरा था। सो गाइज ये था पूरा स्टेप जो कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के वीज़ा के लिए इंपॉर्टेंट है, और अगर आप मेरे स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो नो डाउट आपको यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का वीज़ा मिल जाएगा। सो गाइज अगर आपको किसी और कंट्री के वीज़ा से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए या फिर Passport संबंधित कोई और कोर्स कंफ्यूजन का या फिर इशू का अगर आप सामना कर रहे हैं तो बेशक आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। अगला जो वीडियो होगा वो आपके सजेशन के, आपके सवालों के ऊपर होगा। और गाइज अगर आप हमारे चैनल Passport Helpline पे पहली बार आए हैं ना, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिएगा, ताकि अगली बार जब मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो लेकर आऊँ तो आप उसे मिस ना कर सकें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद।